सभी दोस्तों को रजनी का प्यार भरा नमस्कार। तो दोस्तों, फेस्टिव सीज़न आ चुका है और ऐसे में ढेर सारे छोटे-छोटे से ऐसे डेकोर आइटम होते हैं जो कि हम मार्केट से परचेज़ करने जाएं तो बहुत सारे पैसे आप कहीं ना कहीं खर्च कर ही देंगे। तो मैं आज से एक ऐसी सीरीज़ शुरू करने जा रही हूँ जो कि फेस्टिव डेकोर आइटम को डेडिकेटेड है, यानी कि काफ़ी सारे डेकोर आइटम ऐसे हैं जो कि छोटे-छोटे से होते हैं और हम घर पर ही खूबसूरत तरीके से उनको बना करके फेस्टिव सीज़न पर अपना घर बहुत ही अच्छे तरीके से सजा सकते हैं। तो कौन-कौन से DIY प्रोजेक्ट हैं वो देखने के लिए चैनल पर बने रहिएगा। और हाँ, अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए विद बेल बटन, जिससे कि मेरे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत आपके साथ में मिल जाए और आप आप देख सकते हैं, है ना। तो कौन-कौन से DIY हैं चलिए आज के वीडियो में देख लेते हैं। और वीडियो कहीं पर भी पसंद आए ना तो लाइक ज़रूर कर देना।
पहले प्रोजेक्ट के लिए मैंने इस तरीके की एक्रेलिक पेंट की बॉटल्स ली हैं और उनको अच्छे से क्लीन कर लिया है। अगर आप ना चाहें तो क्लीन ना भी करें, लेकिन मुझे क्लीन करके यूज़ करनी थी, ऐसे अच्छा लगा तो मैंने ऐसे कर लिया। इसके ऊपर मैंने लगाई है हॉट ग्लू गन की हेल्प से काफ़ी ब्रॉड वाली लेस। आपके पास जो भी कोई भी लेस पड़ी हो आप वो यूज़ कर सकते हैं अगर आप इस प्रोजेक्ट को ट्राई करते हैं तो। इसके बाद में मैंने अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग दो कार्डबोर्ड के पीसेस कट कर लिए हैं स्क्वायर में, थोड़े से रेक्टेंगल किए हैं। आप चाहें तो राउंड कर सकते हैं, स्क्वायर कर सकते हैं या फिर रेक्टेंगल कर सकते हैं। दोनों को मैंने हॉट ग्लू गन की हेल्प से स्टिक कर लिया और उसके बाद में मैंने ली है ये ग्लिटर शीट। तो ये ग्लिटर शीट टेन रुपीज़ की मिल जाती है आपको किसी भी स्टेशनरी शॉप पर इजीली। इसको भी मैंने इसके ऊपर स्टिक कर दिया। इसके बाद में जो हमने बॉटल्स के ऊपर लेस लगाई थी उनको इसके चारों तरफ इस तरीके से चिपका देना है हॉट ग्लू गन की हेल्प से। तो देखिए ये तैयार हो गया है हमारा प्रोजेक्ट। और अब लास्ट में मैं यहाँ पर एक लटकन वाली गोल्डन कलर की लेस लगा रही हूँ। और आप अगर थोड़ी और चौड़ी लटकन वाली लेस लगाएंगे तो और भी ज़्यादा सुंदर लगेगा। मुझे ये कलर कॉम्बिनेशन पसंद आया तो मैंने ऐसे कर लिया। ऑप्शन तो अनगिनत हैं, आप लेस अपने पसंद से लगा सकते हैं और जो नीचे वाली लेस लगाई है ग्लिटर शीट अपनी पसंद से लगा सकते हैं, चाहें तो ऊपर के साइड में फ्लावर्स भी लगा सकते हैं। कंप्लीट हो गई मेरी चौकी। इसको आप पूजा में भी इस्तेमाल कर सकते हैं भगवान जी को विराजित करने के लिए, और चाहें तो डेकोर में भी यूज़ कर सकते हैं। कैसा लगा आइडिया कमेंट करके बताइएगा मुझे।
अगले प्रोजेक्ट के लिए मैंने कार्डबोर्ड के सर्कल कट किए हैं अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग जितना बड़ा साइज़ चाहिए था, और मैंने लगभग छः सर्कल कट किए हैं। आप ज़्यादा करना चाहें तो ज़्यादा भी कर सकते हैं। इनको मैंने हॉट ग्लू गन की हेल्प से पहले स्टिक कर दिया आपस में, और फिर चारों तरफ से मैंने इस तरीके से मास्किंग टेप या फिर पेपर टेप लगा दिया है। इसके बाद में इसके ऊपर एक कोट कर दिया है मैंने वाइट एक्रेलिक पेंट का, और जब ये कोट सूख जाएगा तब मैंने यहाँ पर किए हैं तीनों सर्कल के ऊपर अलग-अलग कलर। वाइट बेस पेंट देने से ये थोड़ा सा कलर जो आएगा वो अच्छे से शाइन होकर के आएगा और काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग भी रहेगा और सुंदर भी आएगी, इसमें शाइन आएगी अलग सी। तो पहले के ऊपर मैंने कर दिया blue colour, electric blue colour किया है मैंने, और इसके ऊपर किया है सेकंड वाले के ऊपर पैरेट ग्रीन कलर, और लास्ट जो है उसके ऊपर मैंने कर दिया है मैंगो येलो कलर। तो काफ़ी वाइब्रेंट से मैंने कलर किए हैं क्योंकि फेस्टिव डेकोर को ध्यान में रखते हुए। अब देखिए जो कलर सूख गए हैं उसके बाद में मैंने येलो सर्कल के ऊपर मंडाला आर्ट बनाया है, बहुत ही सिंपल और इजी वाला, ये डॉट का यूज़ करते हुए। हालांकि मेरे पास टूल्स नहीं थे, लेकिन फिर भी मैंने इसके ऊपर पेंट ब्रश की बैक साइड वाली टिप की हेल्प से अलग-अलग डॉट्स का यूज़ किया है। तो देखिए ग्रीन वाले के ऊपर वाइट कलर का पेंट किया है और ब्लू वाले के ऊपर येलो कलर का पेंट किया है। इसके अलावा येलो वाला जो था उसके ऊपर इलेक्ट्रिक ब्लू कलर का पेंट किया है। अब देखिए ये मेरा एक इयररिंग था टैसल वाला, तो एक इयररिंग तो ये है, एक इयररिंग रास्ते में कहीं गिर गया था जब मैं कहीं र-, बाहर जा रही थी तो, तो इसका मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो टैसल हाथ से भी बना सकते हैं, मैं बहुत बार आप सबके साथ में शेयर कर चुकी हूँ। तो देखिए मेरे पास एक ये रेडीमेड टैसल वाला इयररिंग था, मैंने यहाँ पर लगा दिया है और कितना खूबसूरत लग रहा है, है ना। और इसको मैंने इस तरीके से हैंग कर दिया है और बिल्कुल अच्छा जा रहा है इसके ऊपर, क्योंकि इसका कलर कॉम्बिनेशन बहुत अच्छे से इसको कॉम्प्लीमेंट कर रहा है। अब सुई धागे की हेल्प से मैंने यहाँ पर इन तीनों को आपस में जॉइन किया है और बीच-बीच में मैंने बीड्स लगा दिए हैं और इस तरीके के पॉम-पॉम लगा दिए हैं। कंप्लीट होने के बाद में किस तरीके का लग रहा है चलिए दिखाती हूँ। अगले प्रोजेक्ट के लिए मैंने यहाँ पर यूज़ किया है इस तरह की मिल्क पॉट की एक छन्नी, जो कि यहाँ से इसका जो लिड था ना वो निकल गया है, जिसकी वजह से इसमें मुझे डर रहता है कि कुछ गिर ना जाए, तो मैं इसका यूज़ कर रही हूँ। इसके लिए मैंने छन्नी को अंदर जो ये जाली लगी है ना इसको निकालना था, और उसको निकालने के लिए मैंने काफ़ी सारी चीज़ों का यूज़ किया, जैसे कि नाइफ़ का यूज़ किया, लेकिन काफ़ी मेहनत लगी, नहीं हुआ। फिर मैंने इस तरह का कटर यूज़ किया, उससे भी नहीं हुआ। फाइनली प्लायर को लेकर के मैंने जब इसको खींचना शुरू किया तो ये धीरे धीरे करके निकलनी स्टार्ट हो गई। हालांकि बहुत मजबूत थी और काफ़ी मेहनत लगी मुझे इसको निकालने में, लेकिन फाइनली ये निकल ही गई। और एक चीज़ और बताऊं, मुझे इसी का यूज़ इसीलिए करना था क्योंकि ये काफ़ी मजबूत होती है और जिस प्रोजेक्ट को मुझे बनाना है उसके लिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो इस तरीके से धीरे धीरे करके मैंने निकाल लिया। और अगर आपके पास भी इस तरीके की छन्नी पड़ी है ना, तो आप इस तरीके से प्रोजेक्ट बना सकते हैं। विश्वास करें बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा, स्टाइलिश लगेगा ये प्रोजेक्ट। जितनी मेरी मेहनत लगी ना, उससे ज़्यादा ये खूबसूरत लग रहा था। तो दिवाली डेकोर में तो मैं इसको डेफिनेटली यूज़ करने वाली हूँ। आप इस तरीके से निकाल लीजिएगा अगर आपके पास छन्नी पड़ी है और अगर आप ट्राई करते हैं तो। देखिए पूरे चारों तरफ की जाली निकालने के बाद में छोटे-छोटे से तार पड़े थे ना, वो भी निकाल दिए। अगर आपके पास छन्नी ना हो तो आप इस तरीके का गैस का पाइप जो होता है ना, गैस सिलेंडर का पाइप, अगर कोई एक्स्ट्रा पड़ा हो उसका यूज़ कर सकते हैं। या फिर वो भी ना हो आपके पास तो आप जो एम्ब्रॉयडरी हुप होता है ना, वो बड़े साइज़ का, वो ले सकते हैं। अगर ये पाइप यूज़ करेंगे तो इस तरीके से सर्कल बना के इसको आपस में बांध दीजिएगा किसी जूट थ्रेड से। मजबूती के साथ में हमें इसको बांधना है अगर आप पाइप का यूज़ करें तो। फ़िलहाल मेरे पास तो ये सर्कल मिल गया था तो मैं यहाँ पर इसको अब कवर कर रही हूँ। और कवर करने के लिए देखिए तीन चार चीज़ें मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ, जैसे कि ये मैक्रमे थ्रेड से कवर कर सकते हैं, जूट रोप से भी कवर कर सकते हैं, या फिर आपको स्टिचिंग वाली शॉप पर मिल जाता है एक ये काफ़ी मोटा थ्रेड आता है जो कि प्रोजेक्ट में भी यूज़ होता है, इसका नाम मेरे को याद नहीं आ रहा इस टाइम, तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर मैक्रमे थ्रेड का यूज़ कर रही हूँ। बस करना क्या है कि इसको इस तरीके से एक नॉट लगा देनी है। आप चाहें तो हॉट ग्लू गन की हेल्प से स्टिक कर सकते हैं। मैंने एक टाइट करके नॉट लगा दी और इसको इस तरीके से टाइट हाथों से हमें लपेटते जाना है। एक चीज़ का ध्यान रखें, अगर आप जैसे अभी देखिए मैंने यहाँ पर स्टार्ट किया है ना, तो अभी तो मैं इस तरीके से खींच करके कर रही हूँ, लेकिन जैसे जैसे ये कवर होता जाएगा और अगर मैं इसको ऐसे खींच करके करती रहूँगी ना, ये कहीं ना कहीं लूज़ रह जाएगा और इसके अंदर जो गांठ भी पड़ सकती है, तो वो अच्छा नहीं लगेगा। कहने का मतलब है हमारा ये प्रोजेक्ट जो है वो बिल्कुल इवन होना चाहिए। यहाँ पर मैंने इसको कवर कर दिया और उसके बाद में मैंने इसको हॉट ग्लू गन की हेल्प से एक स्टिक, एक सिरा जो था ना, उसको मैंने जोड़ दिया। अब देखिए करते करते हो गई है शाम, तो इस टाइम पर खाने का टाइम हो गया है, तो मैं साथ साथ अपने प्रोजेक्ट भी कर रही हूँ और अपने खाने की तैयारी भी कर रही हूँ। लगे हाथ मैंने सब्ज़ी भी काट के रख दी है और अब मैं यहाँ पर इसका एक बेस बना रही हूँ। बेस बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है वाइट सीमेंट। जी हाँ, वाइट सीमेंट मैंने लिया है। और वाइट सीमेंट को ना बहुत ज़्यादा पतला डो नहीं बनाना, एक जैसे वॉल पुट्टी डो बनाते हैं ना, मैं बहुत बार शेयर कर चुकी हूँ आपके साथ में, ऐसा एक वॉल पुट्टी डो बना लेना है। या फिर मैं अगर आपको सिंपल भाषा में समझाऊँ तो जैसे हम घर के लिए किसी पूरी वगैरह बनाते हैं ना, पूरी या कचौरी वगैरह बनाते हैं तो पूरी के लिए एक सख्त आटा हम गूंदते हैं। इस तरीके का हमें एक डो तैयार कर लेना है, बहुत ज़्यादा सख्त नहीं। वो डो तैयार करने के बाद में मैंने पॉलीथीन के ऊपर इसका एक बेस थोड़ा सा ओवल शेप में बना दिया है और उसके अंदर मैंने इसको बिल्कुल फिक्स कर दिया है। फिक्स करने के बाद में मैंने इसके ऊपर एक भारी वज़न रख दिया है, जिससे कि ये जो सर्कल है ये अपनी जगह से हिले ना और बिल्कुल अच्छे से फिक्स हो जाए। और इसको लगभग 24 घंटे के लिए मैं सूखने के लिए दूंगी। क्योंकि ये पूरी तरीके से इवन था इसलिए मुझे इसमें सैंडिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। अगर ये आपका इवन ना हो, अगर आप इसको ट्राई करते हैं तो इवन करने की कोशिश करें, ना हो तो आप बाद में इसको सूख जाने के बाद में सैंडिंग ज़रूर कर लें किसी सैंड पेपर की हेल्प से। और देखिए बिल्कुल इवन था तो मैंने सैंडिंग नहीं की है, मैंने डायरेक्ट इसके ऊपर एक्रेलिक पेंट किया है वाइट कलर का। तो आप चाहें तो इस पूरे के ऊपर भी वाइट पेंट कर सकते हैं, मैंने सिर्फ बेस के ऊपर किया था और ऊपर के साइड में मैंने लगा दी थी इसके ऊपर कुछ लीव्स, आर्टिफिशियल लीव्स, जो कि मैंने हॉट ग्लू गन की हेल्प से स्टिक की थी। अब देखिए मेरे पास एक ये आ, केज था, बर्ड केज था छोटा सा, अमेज़ोन से लिया था मैंने दो साल पहले। इसको ये गोल्डन कलर में आया था, मैंने इसको टील ब्लू कलर में पेंट किया था। अभी इसको रीपेंट कर रही हूँ मैं ग्रीन कलर में। अब देखिए ये बेस सूख गया है, पेंट जो किया था, यहाँ पर ये लीव लगाई थी और अब मैं इस केज को यहाँ पर हैंग कर दूँगी और हैंग करने के बाद में हमारा डेकोर पीस तैयार हो गया। अब देखिए आप इसको ना इसके अंदर प्लांटर भी रख सकते हैं, जैसे आर्टिफिशियल प्लांट रख सकते हैं, सकुलेंट, रियल सकुलेंट लगा सकते हैं, आप टी लाइट कैंडल लगा सकते हैं। आप इसके ऊपर चारों तरफ यहाँ पर लीव्स लगा दीजिए और आप चाहें तो जो फेरी लाइट होती है ना, राइस लाइट, वो भी लगा सकते हैं। बहुत ज़्यादा खूबसूरत सेंटर पीस बन जाएगा आपका। तो कौन सा आइडिया अच्छा लगा आज के, कौन से DIY आपको अच्छे लगे, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। फ़िलहाल आज का वीडियो इतना ही था। मैं मिलूंगी आपसे जल्दी ही एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए BE Happy Be Active, अपना ख्याल रखिए और मस्त रहिए। Bye bye.